खबरों में बात करते हैं मध्य परदेश के दिवास की जहां इन दिनों दिवास जिले में बच्चे चौर की घटनाओ की खबर से पूरे इलाके में देश्चत का महल है देरसल ऐसे ही एक मामला दिवास जिले के करनोध में मंगलवार की रात को देखने को मिला जहां पर एक महला को घेर कर भेडू से मारती नजर आ रही है जिसका वीडियो शोशल मीडिया पर वाइरल हो रहा है पुलिस को सूचना मिलने पर पुलिस ने महला का अपने कबज में लेकर थाने लाकर पूचताच की जिस पर महला ने अपना नाम देखा बाई पती बलग्राम निवासी डेहरिया बताया और वहाई शुराप के नशे में थी इसलिए नगर पंचाय चुराहे पर घूमती पाई जाने पर आमजन के गुस्से का शिकार हो गई बच्चा चोरी के सोचल मीडिया पर चल रहे है अफवाओ के चलते शिकार हो गई है पुलिस ने पूचताच कर उसे उसके घर डेहरिया छोड़ दिया जबकि महला ने शुराप पी रखी थी ना ही कोई बच्चा चुराया था लेकिन पूरे देश में चल रही सोचल मीडिया के नाम से बच्चा चोरी के अफवाओ के चलते भीड का शिकार हो गई अभी संग्यान में आया है एक वीडियो मैंने देखा है उसमें वाया सोचल मीडिया पे चल रहा है मैंने धाना प्रभारी को बोला है कि इसकी जाज करे और गंभिरता से ले उस बात को और उसमें कारवई करे धाना प्रभारी को निर्देशत कर दिया